क्लास में फर्स्ट आने का बेस्ट उपाय? KseKoshish। हेलो बच्चों, आज हम एक बड़ा एक्साइटिंग टॉपिक देखने वाले हैं, डिस्कवरी ऑफ द atom, परमाणु की खोज। हमारे बहुत सारे साइंस के चैप्टर ऑलरेडी हम आ चुके हैं, आपने इनको जरूर देखा होगा। ये उसी कड़ी में एक और चैप्टर है। भारत में कोई 2600 साल पहले maharishi kanad और Democritus दोनों ने कहा atom एक सॉलिड पिंड की तरह है, it's like a solid sphere. Nineteen century में England में सर John Dalton ने परमाणुओं का खूब अध्ययन किया और उन्होंने इसके तीन सिद्धांत बताए। नंबर वन, हर प-, हर तत्व परमाणु से बना होता है। नंबर टू, एक ही तत्व के जितने परमाणु हैं उनके द्रव्यमान, मास और उनकी जो chemical properties हैं, रासायनिक गुणधर्म हैं, वो समान होते हैं। अलग-अलग, अ, तत्वों के परमाणु जो हैं उनके, अ, द्रव्यमान और उनके रासायनिक गुणधर्म वो अलग होते हैं। इनके बाद आया सर J.J.Thompson का experiment. उन्होंने एक ट्यूब लिया, सील्ड ग्लास ट्यूब, जिसमें से वैक्यूम पंप से हवा निकाल लिया और cathode और anode के बीच में उन्होंने एक चार्ज पास किया तो देखा cathode से कुछ particles निकलकर anode की तरफ जा रही हैं और इन सब पर एक नेगेटिव चार्ज है। तो उन्होंने कहा परमाणु का एक हिस्सा है negatively charge particle जिसका नाम है electron, और उन्होंने एक तरबूजे का मॉडल बताया। तरबूजा? उन्होंने कहा कि जो स-, अ, पिंड है, जो स्फेरिकल matter है, ये धनात्मक है, एक पॉजिटिव मटेरियल से बना हुआ है और इसमें नेगेटिव electrons धसे हुए हैं ऐसे। और इसके बाद, अ, मिलिकन नाम के scientist ने इस परमाणु का, अ, electron का चार्ज भी बता दिया जो है। इसके बाद गोल्डस्टाइन नाम के scientist ने यही cathode ray tube experiment किया और उन्होंने कहा negatively charge particles तो आ रहे हैं, पर आपने देखा नहीं कि anode से निकलकर cathode की तरफ एक पा-, line of positively charge particle भी जा रहे हैं और इन पार्टिकल पे धनात्मक चार्ज है, इनको उन्होंने नाम दिया प्रोटॉन। और उन्होंने देखा कि प्रोटॉन का जो द्रव्यमान है वो electron से कहीं 2000 गुना ज़्यादा है। तो ये प्रोटॉन कैसे डिस्ट्रीब्यूटेड है परमाणु के अंदर, इसको बताया Ernest Rutherford ने, अ, एक गोल्ड फॉइल experiment किया। पतला सा एक सोने का टुकड़ा लिया और उसके चारों तरफ एक चमकीला बाउंड्री बना दिया और इस पर उन्होंने रेज डाली। अगर atom सॉलिड होता तो ये रेज टकरा के वापस आ जाती, पर उन्होंने देखा कुछ रेज तो टकरा के वापस आ गई पर ज़्यादातर रेज उसके अंदर से निकल गई। तो उन्होंने कहा पूरा atom सॉलिड नहीं हो सकता। Atom के बीच में एक सेंटर पोर्शन है जिसको नाम है न्यूक्लियस या नाभिक, जिसमें protons प्रेजेंट है, ये सॉलिड है और इसके चारों तरफ electrons कक्षाओं में घूम रहे हैं।
नील्स बोर नाम के scientist ने कहा कक्षाएं ऐसी वैसी नहीं होती, ये सौर मंडल की तरह होती हैं और किस कक्षा में कितने electron होंगे इसके लिए बोरी-बरी सिद्धांत बनाया गया, जिसका फॉर्मूला है टू एन स्क्वायर, जहां एन है कक्षा का नंबर। फॉर एग्जाम्पल, पहले कक्षा में होंगे two n square is equal to two, द्वितीय कक्षा में होंगे two n square is equal to eight, तृतीय में होंगे two n square is equal to eighteen, ऐसे बढ़ता जाएगा। साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि एक atom को स्टेबल बनने के लिए बाहर वाली कक्षा में आठ electron होना जरूरी है। जिसके आठ नहीं है वो चारों तरफ ढूंढता रहता है कि किस atom के साथ मैं जोड़कर, किस परमाणु के साथ मैं यौगिक बनाकर अपने को स्टेबल बना लूं। और ये जो क्षमता है atom की एक के साथ दूसरे के जोड़ने की, इसको हम कहते हैं संयोजता या वैलेंस। तो बाहर वाले ऑर्बिट में जितने electron रहते हैं इनको कहते हैं संयोगता वैलेंस, संयोगता electron. तो देखो सोडियम को देखो, इसके सेकंड में है, अम, आठ, पर बाहर में है एक। अगर वो किसी तरह एक को खो दे तो वो स्टेबल बन जाएगा, क्योंकि फिर उसका सेकंड वाला बाहरी हो जाएगा। क्लोरीन को देखो, क्लोरीन के बाहर है सात, अब क्लोरीन को चाहिए एक electron, किसी तरह एक electron मिल जाए तो वो भी स्टेबल हो जाएगा। तो सोडियम और क्लोरीन ने मिलकर यौगिक बना दिया, कॉमन सॉल्ट। ये एक बहुत स्टेबल स्थिर यौगिक है और बिल्कुल इस तरीके से ये बनता है। तो यह जो, जो जितने electron atom जितने electron को छोड़ता है या जितने electron को प्राप्त करता है, इसी को कहा जाता है वैलेंस या इसकी संयोजन क्षमता। और याद रखना, हर atom के प्रयास क्या है कि हमारे बाहरी वाले, अ, कक्ष में आठ electron रहे। इनके बाद आया टर्न चैडविक का। चैडविक ने जब नाभिक को स्टडी किया, उन्होंने देखा प्रोटॉन से उसका जितना मास होना चाहिए था, जितना द्रव्यमान होना चाहिए था, पर एक्चुअल द्रव्यमान उससे कहीं ज़्यादा है। तो उन्होंने कहा प्रोटॉन के अलावा इसमें कुछ और भी particles हैं जिसका नाम दिया गया न्यूट्रॉन। और उन्होंने उसके साथ दो नंबर भी बनाए। एक नंबर है एटॉमिक नंबर या परमाणु संख्या। एक परमाणु के नाभिक में कितने प्रोटॉन हैं वो है इसकी परमाणु संख्या। जैसे कार्बन के नाभिक में छह प्रोटॉन हैं तो उसकी एटॉमिक संख्या है छह। साथ साथ एक और नंबर जिसको उन्होंने कहा द्रव्यमान संख्या या एटॉमिक मास। नाभिक में प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, इन दोनों का द्रव्यमान का जो कुल होता है that is atomic mass या द्रव्यमान संख्या।
तो कार्बन atom के नाभिक में है छह प्रोटॉन और छह न्यूट्रॉन, तो इसका द्रव्यमान क्या हुआ? Six plus six is equal to twelve.
और इसको इस तरीके से लिखा जाता है। ऊपर आप देखो एटॉमिक नंबर है और नीचे एटॉमिक मास है। अब कुछ, अ, त-, तत्व ऐसे हैं जिनके जो परमाणु हैं उनके एटॉमिक नंबर तो सेम है पर उनके एटॉमिक मास अलग होते हैं। क्यों? क्योंकि उनके, उनके नाभिक में न्यूट्रॉन की संख्या अलग होती है। जैसे कि ये देखो हाइड्रोजन, ड्यूटेरियम, ट्रिटियम, सबके एटॉमिक नंबर is वन, पर इनके मास हैं वन, टू एंड थ्री, क्योंकि इनमें न्यूट्रॉन की संख्या बढ़ती जा रही है। इनको हम कहते हैं आइसोटोप या समस्थानिक। ये समस्थानिक बड़े काम की चीज़ है बच्चों। जैसे न्यूक्लियर से जो बिजली बनती है, परमाणु से जो बिजली बनती है, उसमें यूरेनियम का आइसोटोप यूज़ किया जाता है। कैंसर की थेरेपी में कोबाल्ट का आइसोटोप यूज़ होता है और घेंघा होता है ना, थायराइड, उसके थेरेपी में आयोडीन का आइसोटोप यूज़ होता है। तो आइसोटोप के साथ साथ हम एक और देखेंगे जिसको कहते हैं आइसोबार। इसमें एटॉमिक मास तो सेम है पर इनके एटॉमिक नंबर अलग होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, तो बच्चों ये रहा आज का चैप्टर। आज तक इतना ही, परमाणु की खोज, जिसको हमने maharishi kanad से लेकर आइसोबार आइसोटोप तक देखा। इस वीडियो को आप एक बार अच्छी तरह देख लो, फिर चैप्टर पढ़ना एकदम पाँच मिनट में सब क्लियर हो जाएगा। और बच्चों इसका अगर राइटअप आपको चाहिए तो हमारा ब्लॉग पोस्ट जरूर देख लेना। हम फेसबुक, ट्विटर, इंस्टा इन सब पे डेली पोस्ट करते हैं। अगर आप हमसे जुड़ जाओ तो बहुत अच्छा लगेगा। और हमारे सब्सक्राइबर तो आप बन गए होगे, अगर आप नहीं बने हो तो सब्सक्राइब, बेल और ऑल तीनों को दबाना। अगर आप सब्सक्राइबर बने बन गए हो तो याद रखना कि ऑल बटन को दबाना ज़रूरी है, इससे हर वीक हमारे वीडियोस आपके पास पहुंचते रहेंगे। देखते रहो।
KseKoshish.